हेलो मेरे CA Foundation के बच्चों, कैसे हो? सब बढ़िया। मैं आपके लिए लेके आया हूं CA Foundation जो न्यू सिलेबस है उसका जो जून 24 का एग्जाम हुआ है उसका पेपर एनालिसिस लेके आया हूं। मैं इसमें पूरा पेपर रिव्यू करने वाला हूं। हम लोग एक एक क्वेश्चंस देखेंगे, उसका क्या प्रोबेबल आंसर्स होना चाहिए वो भी बताऊंगा। एक छोटा सा मिस्टेक है क्वेश्चन पेपर में, वो भी मैं आपको यहां पर दिखाने वाला हूं। हम लोग लेवल ऑफ डिफिकल्टी के बारे में बात करेंगे, क्वेश्चन पेपर लेंदी है कि नहीं इसके बारे में बात करेंगे, मतलब पूरा पूरा ए टू जेड जितना चर्चा करना वो भी करेंगे, और कौन से चैप्टर से कितना मार्क्स का आया इसको लेके भी चर्चा करना है, और कौन सा चैप्टर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट निकल के आ रहा है ये भी हम लोग चर्चा करेंगे। तो भैया जल्दी से आप लोग मेरे वीडियो को लाइक कर दो और अपने सारे दोस्तों के साथ भी शेयर कर दो, क्योंकि उनका भी भला हो जाएगा। तो चलो बिना लेट किए मैं फटाफट पेपर का एनालिसिस स्टार्ट करता हूं। देखो पेपर का जो फॉर्मेट आता था वही फॉर्मेट है, फॉर्मेट में तो कोई चेंज नहीं है। क्वेश्चन नंबर वन कंपलसरी जो करना ही है, और बाकी में से कितना क्वेश्चन करना है, फोर क्वेश्चंस करना है आउट ऑफ फाइव। ठीक है, क्वेश्चन वन में जो पहला है वो है ट्रू एंड फॉल्स। बच्चे लोग का मन में हमेशा रहता है कि भैया ये बता दो ट्रू एंड फॉल्स कौन कौन सा है। पहला क्वेश्चन क्या पूछा था जरा ध्यान से देखिए। If closing stock appears in trial balance, कहां पर है भैया? ट्रायल बैलेंस में, तो एक ही इफेक्ट होता है, बैलेंस शीट में जाता है, मुझे पता है। When it does not, then it does not enter in trading account, तब ट्रेडिंग में नहीं आता है, true. It is shown only in balance sheet, true. तो इस लाइन को क्या बोलेंगे हम लोग? ट्रू है भैया। ठीक है, एक्सप्लेनेशन आप देख लेंगे, एक्सप्लेनेशन तो जानते ही आप, क्योंकि एक्सप्लेनेशन में क्या देंगे कि अगर क्लोजिंग स्टॉक ट्रायल बैलेंस में, इसका मतलब वो ऑलरेडी परचेज से एडजस्ट हो गया, तो परचेज से एडजस्ट हो गया तो ट्रेडिंग में नहीं आएगा, सिर्फ और सिर्फ कहां दिखाएंगे? बैलेंस शीट में दिखाएंगे। फिर बोलता है नेक्स्ट है, if the amount is posted in wrong account और is written on the wrong side of account, it is error of principle. तो भाई साहब ये हो गया फॉल्स, और आंसर होगा नहीं, ये एरर ऑफ कमीशन है। Next, accounting standard can override statute, ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से पूछा था, ये फॉल्स है। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो है इसके लिए लिखना है accounting standard can never override statute, law will prevail. अगर लॉ में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में लड़ाई हो तो हमेशा कौन जीतेगा? लॉ जीतेगा। फिर बोल रहा है promissory note is different from bills of exchange. हाँ है, because the amount is paid by the maker in case of former. Former मतलब बोलता है प्रोमिसरी नोट के केस में जो प्रोमिसरी नोट बनाता है वही पे करता है, हाँ सही है। And by the acceptor in later case, later case मतलब बिल्स ऑफ एक्सचेंज के केस में जो एक्सेप्ट करेगा वो पे करेगा। तो भाई साहब ये भी क्या हो गया? ट्रू हो गया।
ठीक है। All errors are rectified by means of journal entries. ये पूछ रहा है कि सारा एरर ठीक करते हैं जर्नल एंट्री से, तो मैं बोलूंगा फॉल्स। रीजन क्या है, अगर वन साइडेड एरर है और आप स्टेज वन में ठीक कर रहे हैं, मतलब before preparation of trial balance, तो ऐसे के लिए हम लोग रेक्टिफिकेशन एंट्री नहीं बनाते, अकाउंट्स में जाके ठीक करते हैं, तो ये फॉल्स हो जाएगा। अगला बोला है revaluation account is also known as profit and loss adjustment account. तो भैया इसका आंसर होना चाहिए ट्रू, क्योंकि हम लोग रीवैल्यूएशन के जगह प्रॉफिट एंड लॉस एडजस्टमेंट के थ्रू भी वो पार्टनरशिप में करते थे ना, या तो रीवैल्यूएशन अकाउंट खोल लो या तो पीएल एडजस्टमेंट खोल लो, बात एक ही है। तो भाई साहब ये हो गया ट्रू। तो आपका ये बारह नंबर का मेरे को लगता है कि इस बार जो ट्रू एंड फॉल्स आया था, अगर मेरे को कोई बच्चा बोलता भैया बताइए कि इजी था कि डिफिकल्ट था, मैं बोलूंगा भैया ये इजी इजी में आना चाहिए, क्योंकि इंस्टीट्यूट इससे बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चन पूछता है ट्रू एंड फॉल्स में, एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन पूछा है इस बार, बहुत बढ़िया। इसमें लग रहा है मेरे को दिक्कत हुआ होगा बच्चा लोगों को, तो पॉइंट नंबर सिक्स में दिक्कत हुआ होगा, इसके अलावा दिक्कत होने वाला कोई पॉइंट था नहीं, सब बहुत कॉमन पॉइंट्स थे। नेक्स्ट क्या बोला है, देखो एक थ्योरी क्वेश्चन है, define accounting policy, what are the condition under which company can change its accounting policy. Accounting policy किसको बोलते हैं, ठीक है ना। तो हम लोग का जो अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स है और उसको अप्लाई करने का जो तरीका है उसको अकाउंटिंग पॉलिसी बोलते हैं। और कब कब अकाउंटिंग पॉलिसी चेंज कर सकते हैं, तो तीन कंडीशन में अकाउंटिंग पॉलिसी चेंज हो सकता है। नंबर वन, जब हमारा देश का लॉ बोले। नंबर टू, जब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोले, या तीसरा फॉर बेटर प्रेजेंटेशन। तो ये बात लिखना था, इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट पूछा था आपसे explain cash basis of accounting, दो नंबर का था। कैश बेसिस में क्या होता है भैया, कैश बेसिस में भैया इनकम जो रिसीव करते हैं, कोई पैसा रिसीव करते हैं वो रिकॉर्ड कर लेंगे, भले वो इस साल का हो ना हो। कोई भी एक्सपेंस जो इस साल मैंने पे किया है वो हम लोग हिसाब लगा के रखेंगे, भले ही वो इस साल का खर्चा हो ना हो, वही बात लिखना है। गोइंग कंसर्न कंसर्न कॉन्सेप्ट क्या बोलता है, बिजनेस अजर और अमल है, मालिक नश्वर है। मतलब अपने को क्या बोलना था कि the life of the business is unlimited, it is assumed that the life of the business unlimited, it will continue forever without any break, it will continue for foreseeable future. एक कीवर्ड वहां लिखना था फोरसीएबल फ्यूचर, वो बात लिखना था। तो ये थ्योरी भी बहुत आसान सा थ्योरी पूछा, बहुत डिफिकल्ट नहीं पूछा, कॉमन थ्योरी। देखो फिर आपसे पूछा जर्नल एंट्री, वो जो आपका जो एकदम पहला वाला जो चैप्टर है ना, वो क्या नाम है, अकाउंटिंग प्रोसेस वाला, उसमें से पूछा है, राइट। और मैंने बोला था इस बार ये लोग जो न्यू सिलेबस है इसमें जीएसटी का अकाउंटिंग ऐड कर दिया है। तो जो लोग बच्चे लोग मेरे साथ क्लास किए थे वो भी जानते हैं, और इंपॉर्टेंट में भी मैंने बताया ही था कि जीएसटी का जर्नल एंट्री देगा इस बार, और एकदम इंस्टीट्यूट का मॉड्यूल से उठा के एकदम सिंपल जर्नल एंट्री दिया चार नंबर का। लेवल ऑफ डिफिकल्टी में इसको मॉडरेट बोलूंगा। अगर कोई बच्चा लोग जीएसटी अकाउंटिंग नहीं सीख के गया होगा तो उनको दिक्कत हुआ होगा, नहीं तो एकदम सिंपल सिंपल दिया था। क्या था देखना, purchase of goods from Sonu 150 at a trade discount 10%, तो 150 में से 10% माइनस करना तो परचेज 135 का है, और सीजीएसटी एसजीएसटी 66% करके, तो परचेज डेबिट ठीक है ना, इनपुट टैक्स डेबिट मतलब input CGST input SGST debit करेंगे, टू सोनू कर देना, हो जाएगा। Sold goods to Mohit 50,000 and charge CGST SGST 5%। Sale किए ना मोहित को, Mohit account debit to sales to output CGST to output SGST. Out of the amount due 40% is received by cheque immediately. 40% तुरंत चेक से मिल गया मेरे को, तो bank account debit to Mohit 40% amount निकाल देंगे टोटल अमाउंट का, टोटल का इंक्लूडिंग जीएसटी का। फिर बोलता है goods costing 725 withdrawn for personal use, such goods were purchased by paying CGST SGST 6%। Personal use के लिए होता है drawings account debit to purchase. अगर टू परचेज कर रहे हैं, परचेज रिड्यूस कर रहे हैं, तो इनपुट जो जीएसटी उसको कैंसिल करना पड़ेगा, तो to input CGST to input SGST. Machinery purchase from Mister Bright Industries 2 lakh plus CGST SGST इतना। अगर मशीनरी परचेज किया तो machinery account debit to input CGST to input SGST, ठीक है ना, टू uh, समझ गया ना, machinery sorry machinery account debit input CGST input SGST debit to Bright Industries. Paid 1 lakh immediately by cheque and balance to be paid after 2 months. तो जो चेक से पेमेंट किए हैं तो Bright account debit to bank कर दो। तो मेरे ख्याल से ये जर्नल एंट्रीज अच्छा था, मॉडरेट लेवल ऑफ डिफिकल्टी था। इसके बाद आपको क्या क्वेश्चन पूछा है, देखो ये रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर से क्वेश्चन पूछा है। Trial balance of Messrs Service on 31st March 24 did not tally, trial balance tally नहीं किया, and the difference was posted to suspense, वो तो जाएगा ही। On scrutiny of the books the following errors were detected, और ये सब एरर निकल के आए। बच्चे पूछ रहे थे भैया स्टेज बताओ 1 2 3, ये स्टेज 2 रेक्टिफिकेशन, मतलब after preparation of trial balance but before preparation of final accounts, क्योंकि लास्ट लाइन में भी क्या बोला है, you are required to pass necessary journal entries with narration to rectify the above. तो स्टेज 2 रेक्टिफिकेशन है। और मैं ये पढ़ के देखा, अगर आप भी थोड़ा सा पढ़ के देख लेना, जो लोग दिए उनको पता है, ये अगेन ये जो क्वेश्चन है इसको मैं मॉडरेट लेवल में डालूंगा, एकदम कॉमन कॉमन रेक्टिफिकेशन एंट्रीज पूछा है। मैं एक एक करके नहीं कर रहा हूं, मैं बाद में एक तो ना पूरा आपको सोल्यूशन वीडियो बना के दूंगा तो उसमें डिस्कस करूंगा, जो इंपॉर्टेंट पार्ट है मैं डिस्कस करता हूं। ये टेक्निकली ठीक ही था, रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर से पूछा। ये लो, ये वाला जो क्वेश्चन है ये डेप्रिसिएशन से पूछा। ये क्वेश्चन आपका ना इस बार का जो एमटीपी नहीं आया था मॉक टेस्ट पेपर 1 2 3, उसमें से एक क्वेश्चन में था, ये change in the method of depreciation का क्वेश्चन है। देखो ना यहां पर है, the company change method of depreciation from diminishing balance method to straight line method with effect from 1 April and adjusted the difference on 31st March. तो ये चेंज इन मेथड वाला दिया हुआ था, तो अगेन अ गुड क्वेश्चन। इसको अगर आप बोलेंगे लेवल ऑफ डिफिकल्टी तो मैं बोलूंगा ये इजी क्वेश्चन में से आएगा, डेप्रिसिएशन, ठीक है, सिंपल क्वेश्चन था, इसको इसलिए मैं ज्यादा वो नहीं दे रहा हूं, अच्छा क्वेश्चन है। ये देखो ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन है तुम्हारा एनपीओ चैप्टर से, ठीक है ना। एनपीओ चैप्टर से कितने नंबर का क्वेश्चन पूछ लिया भाई साहब, ये 12 नंबर क्वेश्चन। मैं कई बार बोला भी था, इंस्टीट्यूट इस बार क्या कर रहा है, जो 15 मार्क्स का क्वेश्चन देता था ना वो 12 में दे रहा है। ये वाला जो बच्चे लोग मेरे से क्लास किए हैं, मेरे एनपीओ चैप्टर का क्वेश्चन नंबर 2 है, एकदम कट कॉपी पेस्ट उठा के दिया है, सिर्फ फिगर्स चेंज कर दिया और आइटम्स का थोड़ा इधर उधर कर दिया, बस, बाकी पूरा कट कॉपी पेस्ट समय। तो अगेन बच्चा पूछता है लेवल ऑफ डिफिकल्टी इसका क्या है, ये इजी क्वेश्चन में काउंट होना चाहिए, क्योंकि एनपीओ का इतना बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस हैं इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल में, पर इंस्टीट्यूट यही वाला क्वेश्चन उठा के पूछा है, तो मैं तो बहुत खुश हो गया देख के। अगर मैं स्टूडेंट होता तो मैं जरूर लपक के ही क्वेश्चन करता, क्योंकि बहुत आसान सा है, ठीक है ना। देखो ना क्या क्या एडजस्टमेंट दिया वो देख लो। आउटस्टैंडिंग सैलरी दिया है, ठीक है, बनाने क्या दिया देखो, रिसिप्ट्स एंड पेमेंट है, आपको बनाने के लिए बोला income and expenditure balance sheet, ठीक है ना। देखो मैं बात कर देता हूं, ओपनिंग आउटस्टैंडिंग लेस होगा, क्लोजिंग वाला ऐड होगा, ओपनिंग आउटस्टैंडिंग लेस होता है, क्लोजिंग वाला ऐड हो जाएगा, समझ रहा है ना। अच्छा, इन्वेस्टमेंट ये तो बैलेंस शीट में चला जाएगा, अक्रूड ओपनिंग लेस क्लोजिंग वाला add, subscription receivable opening less closing वाला ऐड, प्री रिसीव्ड है ओपनिंग वाला ऐड क्लोजिंग वाला लेस हो जाएगा। ये सब फर्नीचर वगैरह डेप्रिसिएशन करके खत्म कर लो। कैसा क्वेश्चन है? इजी क्वेश्चन था, इसको डिफिकल्ट नहीं बोल सकते हम लोग, इससे अच्छा अच्छा क्वेश्चन इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल में। तो एनपीओ से क्वेश्चन आया, ठीक है, मैं और अच्छा अच्छा एनालिसिस कराऊंगा, थोड़ा सा देर रुको। अब आगे दिया है ये डिसोल्यूशन का सर, पीक्यूआर पार्टनर है, they decided to dissolve the business, ये सारा बात बोला है। तो करना क्या है, अगर डिसोल्यूशन है, अकाउंट देखो क्या बनाने बोला है, वही रियलाइजेशन कैश पार्टनर्स का भी, तीन ही तो बनता है हमेशा। तो भैया सुनो ना, आपका ये जितना एसेट है कैश को छोड़ के सारा का सारा कहां जाएगा, रियलाइजेशन में। ये कैश अकाउंट का ओपनिंग बैलेंस बन जाएगा, ये कैपिटल अकाउंट का ओपनिंग बैलेंस बन जाएगा, रिजर्व को पार्टनर्स कैपिटल में बांट देना, और ये दोनों लाइबिलिटी है, लाइबिलिटी इसको रियलाइजेशन में क्लोज कर देना। हो गया सर। बोलता है there was unrecorded investment sold for इतना, तो बाई बैंक कर देना रियलाइजेशन में। बोलता है one creditor agree to take over some item of furniture जिसका बुक वैल्यू 25 था, 24 में लेके गया। अगर कोई लाइबिलिटी के बदले अगर मैं एसेट देता हूं तो उसके लिए कोई एंट्री नहीं होता है, तो इसके लिए कोई एंट्री नहीं करना चाहिए आपको। The rest of the creditor were paid at a discount of 5%, तो बाकी जो क्रेडिटर बचेगा माइनस फाइव परसेंट करके पे कर देंगे realisation to cash. Out of the debtor 9000 prove bad, बाकी रियलाइज हो गया, तो बाकी डेटर रियलाइज हो गया तो रियलाइजेशन में बाई बैंक लिख देना। बाकी एसेट ये सब रियलाइज बोल रहा है, ये कर देंगे, किंतु बोला फर्नीचर में रिमेनिंग कौन लेके गया था, पी लेके गया था, तो एसेट अगर पी ले गया तो पीस कैपिटल टू रियलाइजेशन करोगे। डिसोल्यूशन का एक्सपेंस है तो रियलाइजेशन टू कैश होगा, और एक तो रिपेयर का कोई पे किया है तो वो भी रियलाइजेशन टू कैश होगा। एकदम निहायत इजी क्वेश्चन डिसोल्यूशन का उठा के दिया। मेरे ख्याल से ऐसा क्वेश्चन तो क्लास 12 में तुम लोग करता था, जिन लोग का पार्टनरशिप वगैरह था ना शायद <coughs> वहां पर होता है। What type of question, again a very easy type of question, ठीक है सर। 8 नंबर यहां से भी पूछा, देखना पार्टनरशिप से।
अच्छा, आप लोग को याद होगा, अगर आप मेरा चैनल फॉलो करते हैं तो मैंने आप लोगों को बताया था 70 मार्क्स कौन से चैप्टर से आएगा, याद है? तीन चैप्टर का नाम बोला था, पार्टनरशिप, कंपनीज और फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, फाइनल अकाउंट्स बोल लो। तो इसको मिला के कितना मार्क्स बोला था मैंने? 70 मार्क्स। ठीक है, याद रखना इस बात को, नहीं है तो मेरे चैनल में वीडियो है, जाके देख लेना। अब आगे क्या बोल रहा है देखो, ये कौन सा क्वेश्चन है, फिर से पार्टनरशिप का क्वेश्चन पूछ लिया। ये बैलेंस शीट वगैरह दे दिया, तुमको बोलता है नया पार्टनर ज्वाइन कर रहा है, एडमिशन का सम हो गया, वन फिफ्थ के लिए नया पार्टनर आ रहा है। अच्छा, पुराना रेशियो फाइव इस टू थ्री था, नया रेशियो फाइव थ्री टू है, तो इनका जो सैक्री सॉरी इनका जो ओल्ड रेशियो वही इनका सैक्रिफाइसिंग रेशियो बन जाएगा। नया कैपिटल आया, bank account debit to Ranu's capital, बोलता है टू इयर्स परचेज बोल रहा है, तो इसका एवरेज करना, इंटू टू करना, गुडविल आ जाएगा, gaining partner to sacrificing partner, entry मार के निकल जाना। और बोल भी रहा है it also agreed that partners will not withdraw their share of goodwill not the goodwill appear in the books of account. तो नहीं होगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, और एक बात, गुडविल प्रीमियम कैश में लाया था, तो कैश में लाया था तो एक और एंट्री होगा, बैंक अकाउंट डेबिट टू क्या नाम है, जो भी गुडविल का उसका शेयर था रानू का, टू रानू's कैपिटल हो जाएगा। इसके अलावा आपको ये सब रीवैल्यूएशन का स्टोरी सुना दिया है, बस बोला रीवैल्यूएशन बनाओ, पार्टनर्स कैपिटल बैलेंस शीट। अगर ना very easy type of question, मतलब मैं इसको इजी के मॉडरेट भी नहीं बोल सकता, ये इजी क्वेश्चन, इसमें कोई लपड़ ढपड़ नहीं है, लपड़ ढपड़ समझता है ना, कोई उल्टा पुल्टा काम नहीं पूछा, आसान क्वेश्चन लगा मुझे। ये भी ट्वेल्व मार्क्स का क्वेश्चन होना चाहिए, फिफ्टीन पर ट्वेल्व, लंबा है क्वेश्चन मगर इजी है, वो है ना टेढ़ा है मगर मेरा है, वैसे ही वाला बात है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये ना सिंगल एंट्री से क्वेश्चन पूछ लिया है, तो ये तो इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल में भी, मेरे बुक में भी ये वाला क्वेश्चन है, अगर आप खोल के जो लोग पढ़े मेरे से वो लोग बता देंगे, ये मेरे बुक में एकदम सेम क्वेश्चन था। आपको एक तो ओपनिंग बैलेंस शीट दे दिया, उसके बाद बैंक में क्या क्या ट्रांजैक्शन हुआ दे दिया, थोड़ा मोड़ा आइटम बोला है, बोला ट्रेडिंग पीएल और बैलेंस शीट बना के दो। इसको मैं मॉडरेट बोलूंगा, क्यों मॉडरेट में डाला, क्वेश्चन इजी है, मार्क्स एट दिया, ये आठ नंबर का दे रखा है, अगला ये आठ नंबर नहीं, कम से कम बारह नंबर का क्वेश्चन होना चाहिए। इंस्टीट्यूट बस यही कर रहा है, लंबा क्वेश्चन को कम मार्क्स में दे दे रहा है, तो जिसे ज्यादा मार्क्स बच जा रहा है तो एक और क्वेश्चन ऐड हो जाएगा, लेंदी हो जा रहा है पेपर। अच्छा, इसके बाद अरे ये तो वो दे दिया तुम्हारा स्टॉक रिकॉन्सिलिएशन, इन्वेंट्री चैप्टर से दे रखा है स्टॉक रिकॉन्सिलिएशन। आपको बोल रहा है कि थर्टी फर्स्ट को बुक बैलेंस शीट डेट है, स्टॉक रिकॉन्सिलिएशन बाद में हुआ है और उस दिन कॉस्ट इतना था, क्या क्या दिया है, सेल हुआ है, तो सेल हुआ है तो इसको क्या करेंगे, एड बैक करके दिखाएंगे कॉस्ट प्राइस, सेल्स रिटर्न इसी से एडजस्ट करके नेट में कर देना काम, परचेज प्राइस एडजस्ट कर देना, किंतु परचेज है तो इसको लेस करके दिखाना ये आइटम को। एक तो बोला था कंसाइनमेंट के लिए माल मिला था जिसमें से सिक्सटी परसेंट निकल गया तो फोर्टी परसेंट बचा हुआ है, पर क्या वो मेरा माल है? नहीं, मेरे को मिला है तो मैं ओनर नहीं हूं, तो इसको हटा देना, माइनस कर देना, किंतु कितना परसेंट माल, फोर्टी परसेंट।
और एक गुड्स था 14850 का, किंतु 19500 होगा, तो जो डिफरेंस है दोनों का, मेरा कैलकुलेटर ये रहा, 14850 माइनस 9500, यानी आपको 5350 इसमें से लेस करना है। अब करके जो आएगा वो आपका आंसर है। ये भी आसान क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन। बच्चों को जनरली रिकॉन्सिलिएशन थोड़ा तकलीफ देता है, मेरे को पता है, पर इस बार जो क्वेश्चन पूछा वो इजी क्वेश्चन पूछ दिया, एक्सपेक्टेड नहीं था। अच्छा ये देखो, ये तो manufacturing account again final account से सम दे दिया। अगर बैठाएंगे भाई, अगर मैन्युफैक्चरिंग तो बनाएगा तो ये वाला डेबिट साइड में जाएगा, ये वाला क्रेडिट साइड में। डेबिट साइड में ये तीनों मिला के, सॉरी ओपनिंग क्लोजिंग परचेज, ये मिला के आपका वो निकल जाएगा raw material consume. Indirect material factory overhead में जाएगा, डायरेक्ट वेजेस तो ठीक है, इनडायरेक्ट वेजेस भी फैक्ट्री ओवरहेड, पावर भी factory overhead, repair factory overhead, depreciation of factory shed factory overhead, depreciation factory overhead, और इस sale of scrap credit side में करके बन जाएगा मैन्युफैक्चरिंग पांच नंबर का। ये तो गिफ्ट दिया है इंस्टीट्यूट, ये तो गिफ्ट वाला क्वेश्चन था। ये इंस्टीट्यूट के बुक में देखने क्वेश्चन तक कोई आ, मेरे बुक में भी था, वो विमल बोल के एक सम था, हमने किया था, एकदम एग्जैक्टली वही है, बस फर्क है वहां सेल ऑफ स्क्रैप नहीं दिया होता, यहाँ सेल ऑफ स्क्रैप दे दिया और कुछ नहीं है। इजी क्वेश्चन अगेन। ये देखो <coughs> इस क्वेश्चन में इंस्टीट्यूट मेरे को लगता है एक कांड कर दिया। क्या कांड कर दिया? देखो स्टार्टिंग पॉइंट आपको बोल रहा है कैश बुक का बैंक ओडी बैलेंस है, ठीक है, स्टार्टिंग में ओडी बैलेंस है, बहुत अच्छा बात है। अब तुम एडलेस करके कैश बुक से स्टार्ट किया तो किस तरफ जाएगा? पासबुक की तरफ जाएगा, ठीक है। तो एक एक करके बात करते हैं। पॉइंट नंबर टू ना लेस होगा, पॉइंट नंबर थ्री ना ऐड होना चाहिए, पॉइंट नंबर फोर भी लेस होना चाहिए। दिक्कत था पॉइंट नंबर फाइव में, यहां पर मेरे ख्याल से इंस्टीट्यूट से प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया है। क्या ले तो क्या मिस्टेक हो गया? प्रिंटिंग मिस्टेक। क्या देखो, पढ़ो तुम खुद देखो, इस इंग्लिश का मतलब क्या है। A cheque of 9000 deposited, deposit मतलब बैंक में डिपॉजिट किया होगा, हाँ, but collection as per bank statement, आगे कुछ नहीं, हाँ आगे कुछ नहीं है, but collection as per bank statement क्या, but not collected as per bank statement बोल सकता है, but collection as per bank statement was made on, बाद का कोई डेट देता था समझ में आता है। यहां पर इंस्टीट्यूट का प्रिंटिंग मिस्टेक है, बहुत बड़ा प्रिंटिंग मिस्टेक है, बहुत बड़ा प्रिंटिंग मिस्टेक है। भैया क्या करें अब? अगर प्रिंटिंग मिस्टेक है तो इसका आपको मार्क्स मिल जाएगा, इसमें अगर कुछ भी आपने किया होगा तो हो जाएगा। दो तीन चीज आप सोच सकते हो। आप ये सोच सकते हो कि भैया बैंक स्टेटमेंट में रिकॉर्ड नहीं हुआ, आपको नोट दे देना चाहिए, क्वेश्चन इनकम्प्लीट है। तो दो एजम्पशन, नंबर वन कि बैंक स्टेटमेंट में एंट्री नहीं हुआ, तो अ चेक ऑफ नाइन डिपॉजिट हुआ तो कैश बुक का बैलेंस बढ़ गया था, पासबुक में एंट्री नहीं हुआ, कैश बुक से पासबुक लेस होना चाहिए, ओडीए तो ऐड होगा। तो एक ऑप्शन है आप ऐड करके आ सकते हो, नोट दे दो, क्वेश्चन इनकम्प्लीट था इसलिए मैंने ये लिया एजम्पशन। या फिर आप ये सोच लो कि चेक जो है ना मुन्ना, चेक जो है ना वो डिपॉजिट हो गया और कलेक्शन भी हो गया बैंक स्टेटमेंट के हिसाब से। वो थोड़ा समझाना पड़ेगा कि इंग्लिश थोड़ा सा कमजोर था यहां पर। तो आप अगर ये अजम्पशन लेते हो तो कैश बुक में रिकॉर्ड, पासबुक में क्या मतलब कुछ नहीं करना, समझ गया, गलती निकल गया भैया, एक तो छोटा सा रह गया मेरे ख्याल से, ये टाइपिंग मिस्टेक रह गया छोटा सा, या प्रिंटिंग मिस्टेक रह गया होगा। ठीक है, चलो इसका आपको मार्क्स तो मिलेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसमें माइनस होगा, सेवन वाला जो है वो भी माइनस था, एट प्लस था, नाइन प्लस था, टेन माइनस था। ये सारा कर लो, बीआरएस बन जाएगा। और बीआरएस कितने नंबर का, पांच नंबर का, दस पॉइंट था, पांच नंबर दिए, हर एक पॉइंट का आधा नंबर करके काम खत्म। इजी था, I will not say this is difficult, this is again easy question, मगर यहां पॉइंट नंबर फाइव में दिक्कत हो सकती है, पर बड़ा कर दिया, तुम समझ रहे हैं ना, दस पॉइंट दे दिया है पांच नंबर के लिए। पहले ये क्वेश्चन दस नंबर का देता था। चलो आगे देखते हैं और क्या बोला है। अब यहां दिया है, कंपनी से पूछा है, बैलेंस शीट दे रखा है, बोनस का क्वेश्चन है। ये मेरे मटेरियल का क्वेश्चन नंबर फोर है। जो बच्चा लोग मेरे से क्लास ले रखा है वो लोग देखना, बोनस का मैंने जो क्वेश्चंस करा रखा था उसका question number four ditto copy paste उठा के दिया है। आप देख लेना, फिगर डबल किया, मेरा में फोर फोर्टी और ये एट्टी था, इसको लोग डबल कर दिया, और बाकी लाइन सब सेम है। मेरा वाला में यहां ट्वेल्व लिखा हुआ था, ये लोग इलेवन कर दिया बस, और डिट्टो कॉपी पेस्ट क्या था देखना, तो मैं बताता हूं। इक्विटी शेयर था नाइन्टी थाउजेंड, इसमें कॉल्स इन अरियर था, और फोर्टी थाउजेंड था, ये पार्टली पेड शेयर था। Capital reserve realise in cash बोला है, मतलब ये फ्री रिजर्व है, इसको आराम से यूज कर सकते हैं। CRR fully paid bonus share के लिए इशू कर सकते हैं। सिक्योरिटीज प्रीमियम भी फुल्ली पेड बोनस शेयर के लिए इशू कर सकते हैं। भैया securities premium realise in cash नहीं बोला है, तो एजम्पशन यही होगा रियलाइज इन कैश है। जनरल रिजर्व ये पीएल, ये आपका फ्री रिजर्व है। आपको पहले बोला था जो पार्टली है पेड है उसमें छह रुपए करके चालीस हजार शेयर से मंगा लो, वही बोला ना। The company makes final call of equity share, the call money is duly received. तो पहले करेंगे equity share call to equity share capital, फिर पैसा मिल गया bank account debit to equity share call. अब इसका मतलब ये वाला जो शेयर है ये फुल्ली पेड शेयर बन गया। अब बोल रहा है फोरफिट कर लो जिसमें अरियर था, तो अरियर ये दस हजार शेयर पे था, फोरफिट करना है, equity share capital debit to calls in arrear to forfeited share. फिर बोलता है इसको रीइश्यू कर दिया इलेवन, टेन का शेयर इलेवन मतलब एक रुपया प्रीमियम में, bank debit to equity share capital to securities premium. Profit on reissue निकाल के आ जाना, forfeited shares to capital reserve, वो बोला नहीं आपको करना पड़ेगा। तो अब आपका ये वाला जो शेयर है ये भी फुल्ली पेड हो गया, ये भी फुल्ली पेड, टोटल एक लाख शेयर अपने घर में आ गया, समझ रहा है। अब आगे क्या बोल रहा है, To issue fully paid bonus share in the ratio of one fully paid for every two, दो के बदले एक, तो भैया एक लाख है, एक शेयर दो के बदले मतलब पचास हजार बोनस शेयर इशू होगा, एक एक शेयर दस पांच लाख रुपया चाहिए। किंतु लास्ट लाइन में लिखा था पीएल कम से कम यूज करना, तो पीएल को लास्ट में यूज करना। तो पहले आप कैपिटल रिजर्व यूज करोगे, अपने को चाहिए पांच लाख रुपए, तो कैपिटल रिजर्व से सिक्सटी उठ जाएगा, सीआरआर भी यूज हो जाएगा वन सिक्सटी, उसके बाद सिक्योरिटीज प्रीमियम यूज कर लेना चाहिए आपको वन लाख का, फिर आपको जनरल रिजर्व यूज करना चाहिए वन ट्वेंटी का, और पीएल से फिर यूज होगा लास्ट में सिक्सटी था। ये तरीका होना चाहिए। मैं थोड़ा फटाफट बता रहा हूं, रिव्यू कर रहा हूं पेपर को फटाफट देख लो, ठीक है। बोला था आपको जर्नल एंट्री बना के दिखाओ on the basis of above decision. I will say this is again a very easy question. Easy questions में आना चाहिए बच्चे। दस नंबर का दिया है मुन्ना, दस नंबर का ये क्वेश्चन, फटाफट करने वाला क्वेश्चन, नैरेशन सुंदर से लिखना था इसमें, ठीक है। <coughs> नेक्स्ट फिर से कंपनीज का क्वेश्चन दिया है, ये रिडेम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर है। पहले आपको बोलता है प्रेफरेंस शेयर है सेवेंटी फाइव पे, इक्विटी शेयर भी दिया है। अब under the terms of issue preference share redeemable at a five percent premium. अब देखो सबसे पहले तो अगर प्रेफरेंस शेयर रिडीम करना है तो पहले आपको इससे कॉल मनी मंगाना पड़ेगा, पहले फुल्ली पेड होगा तो ही तो रिडीम होगा, तो पहले फुल्ली पेड करने का एंट्री होगा, preference share call to preference share capital, bank to preference share call. और फिर जो नया शेयर है लोग इशू कर रहे हैं ना मुन्ना, इसका पूरा पैसा नहीं मिल रहा है, पच्चीस रुपए एप्लीकेशन का मिला है और फोर्टी फाइव अलॉटमेंट जिसमें प्रीमियम है बच्चे टेन परसेंट का, दस रुपए का, मतलब इधर हो गया थर्टी फाइव और twenty five, thirty five plus twenty five, साठ रुपया करके लीगल कंप्लायंस में न्यू इश्यू में सिक्सटी रुपीज के हिसाब से लो, बाकी का सीआरआर बनेगा। और इस समय कुछ नहीं था, किंतु हाँ इस समय क्या किया था देखो, बदमाशी देखो इंस्टीट्यूट का, you are required to pass journal entry, ये तो कोई भी बच्चा कर लेगा इंक्लूडिंग नरेशन, अच्छा लगा। To give effect to the above arrangement, ठीक है कर देंगे, जर्नल एंट्री हो जाएगा। Also prepare notes to accounts on share capital, बोलता है शेयर कैपिटल का notes टू अकाउंट्स बना, बैलेंस शीट के लिए जो notes टू अकाउंट्स लगता है वो। Reserve and surplus to the relevant balance sheet immediately after redemption of preference share, ignore date column in journal, date column छोड़ दो, मतलब बैलेंस शीट बनाने नहीं बोला, किंतु उसका जो notes होता है वो बनाने बोला। और ये पंद्रह नंबर का भी क्वेश्चन था, पूछना बनता है यार, पूछा है। ये क्वेश्चन मॉडरेट का था, मॉडरेट लेवल का, डिफिकल्ट लेवल बोले सर, डिफिकल्ट क्वेश्चन इंस्टीट्यूट पूछा ही नहीं है, देखना खत्म होने में आ गया। और एक तो थ्योरी पूछ दिया पांच नंबर का सब्सिडियरी बुक्स, और ये आपका पेपर खत्म।
तो अब बहुत सारा क्वेश्चंस है जिसका मैं जवाब वन बाय वन देने वाला हूं। बच्चे मेरे से पहले पूछते हैं कि भैया आप इसको डिफिकल्टी लेवल के हिसाब से बताओ। वन मतलब एकदम कम डिफिकल्ट, टेन मतलब सबसे ज्यादा डिफिकल्ट। तो डिफिकल्टी लेवल के हिसाब से वन टू टेन में रैंकिंग बताओ। तो डिफिकल्टी लेवल के हिसाब से वन टू टेन में रैंकिंग बोलेंगे तो मैं इसको सेवन रैंक करूंगा, सेवन, सेवन दूंगा। एक्सट्रीम डिफिकल्ट नहीं था, थोड़ा सा है डिफिकल्ट, थोड़ा सा, बहुत ज्यादा नहीं है। कुछ कुछ क्वेश्चंस ठीक ठीक क्वेश्चंस था। नेक्स्ट दूसरा बच्चे पूछते हैं भैया ये क्वेश्चन क्या साइज कैसा था, ये लेंदी था लेंदी नहीं था? भैया वन मतलब सबसे कम लेंदी और टेन मतलब सबसे ज्यादा बहुत लेंदी पेपर है, तो इस पेपर को कैसे रैंक करोगे? नाइन, भयंकर लेंदी पेपर था भाई साहब, भयंकर। देख ये भयंकर लेंदी पेपर था, बच्चे लोग को टाइम लगा होगा। मेरे को लगता है जो बच्चा लोग ठीक से बहुत मतलब जब घर में प्रैक्टिस किया होगा चार चार बार लिख के हर एक चीज प्रैक्टिस नहीं किया होगा, स्पीड अच्छा नहीं होगा ना, तो बच्चा पेपर भी कंप्लीट किया होगा, इसमें मेरे को शक है। ऑन एन एवरेज मेरे को लगता है दस परसेंट बच्चा होगा जो फुल पेपर कंप्लीट किया होगा और नाइन्टी परसेंट बच्चा होगा जिसका पेपर कंप्लीशन अगर बात करें it will be eighty, eighty से नाइन्टी के बीच में कंप्लीट किया होगा। यस, आप दस से पंद्रह नंबर का छूटा ही होगा बच्चों। लेंदी बना दिया पेपर इजी तो क्या हुआ, लेंदी बना। अब फाइनल पॉइंट, ये सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर क्या है, मैंने एक वीडियो बनाया था, आप मेरे यूट्यूब चैनल में जाके देखिएगा कि सेवेंटी मार्क्स इस बार इस चैप्टर से आएगा। सेवेंटी मार्क्स मैंने बोला था, सेवेंटी मार्क्स आप देख लेना, अगर जरूरत पड़े तो मैं इस वीडियो में ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो का लिंक भी डाल दूंगा, आप देख लेना। मैंने बोला था तीन पार्ट पढ़ के जाओ। एक मैंने बोला था पार्टनरशिप से पढ़ो, ठीक है। दूसरा मैंने आपको बोला था कंपनी से, और तीसरा मैंने बोला था फाइनेंशियल स्टेटमेंट से। फाइनेंशियल स्टेटमेंट मतलब वो फाइनल अकाउंट्स, एनपी और सिंगल एंट्री, राइट। मैंने क्लियरली बोला था, चार मिनट का कुछ वीडियो बनाया था मैंने, ज्यादा नहीं था, और एक महीना पहले डाल दिया था ये तीन चैप्टर कर जाओ, सत्तर नंबर इस बार इंस्टीट्यूट वहीं से देगा। देखते हैं दिया है कि नहीं दिया है। मेरा प्रेडिक्शन कैसा रहा वो भी देख लो आप। मैं अभी एनालाइज करके एक एक डालता हूं। देखो ये वाला क्वेश्चन जो है ये कंपनी का सिक्स ए कंपनी का क्वेश्चन है और ये पंद्रह नंबर, तो कंपनी से उठ गया पंद्रह नंबर। दो मिनट, हाँ ध्यान से देखना बच्चे, एनालाइज करना बहुत जरूरी है चीजों को। उसके बाद देखो ये क्वेश्चन जो था ये भी कंपनी से क्वेश्चन था, कंपनी से बोनस टेन मार्क्स का क्वेश्चन है, तो कंपनी से कितने का आ गया भाई साहब, टेन मार्क्स का और आ गया।
आगे देखिए, ये वाला क्वेश्चन होने के बाद, ये वाला क्वेश्चन होने के बाद, ये तो बीआरएस का क्वेश्चन है, छोड़ दो। ये वाला देखो मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट का फाइनल अकाउंट से क्वेश्चन है, दैट इज फाइव मार्क्स का क्वेश्चन। फाइनल अकाउंट से भैया और कितना नंबर पूछ लिया भाई साहब, पांच नंबर पूछा। ठीक है, एक एक करके देखते हैं कितना क्या पूछा नहीं पूछा, देख लेते हैं थोड़ा। फाइनल अकाउंट्स होने के बाद ये जो क्वेश्चन था ये तो इन्वेंट्री चैप्टर का क्वेश्चन है, छोड़ दो। हाँ, ये क्वेश्चन मुझे मिल रहा है सिंगल एंट्री से एट मार्क्स का क्वेश्चन मिल रहा है, सिंगल एंट्री एट मार्क्स। तो मैं जाके लिख रहा हूं फाइनल अकाउंट्स में सिंगल एंट्री एट मार्क्स का क्वेश्चन। ठीक है भैया, और बताओ, और बताओ। सिंगल एंट्री कहां गया मेरा सिंगल एंट्री, ये वाला सम था सिंगल एंट्री का, ठीक है, फोर हो गया। ये था पार्टनरशिप से क्वेश्चन, पार्टनरशिप से ये आठ नंबर का क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन पार्टनरशिप से आठ नंबर का क्वेश्चन है। मैं पार्टनरशिप में जाके लिखता हूं एट मार्क्स। रुको, एनालाइज कर रहे हो तो इज्जत से करो ना, पार्टनरशिप में एट मार्क्स। अच्छा, और कौन सा क्वेश्चन है, मैं ऐसे दिखा रहा हूं जिससे आप भी एनालाइज करना सीख जाओ फट से। ये इन्वेंट्री का बात हो गया, ये आठ नंबर का क्वेश्चन सिंगल एंट्री का भी बात कर लिए। सिंगल एंट्री के ऊपर ये पार्टनरशिप का क्वेश्चन था, कहां गया ये वाला, हाँ ये रहा। बारह नंबर का एक और क्वेश्चन मिला मुझे, ये ये कौन सा था चैप्टर का था, ये भी आपका पार्टनरशिप से था। बारह नंबर का एक और क्वेश्चन मिला, पार्टनरशिप में जाने दीजिए मुझे, लिखने दीजिए ट्वेल्व मार्क्स। कहां गया यार, धीरे धीरे जा रहा है, लो ट्वेल्व मार्क्स यहां पर हो गया। और देखते हैं कौन सा क्वेश्चन है मेरे से छूट गया हो कुछ। ये वाला हो गया, ये वाला क्वेश्चन इन्वेंट्री हो गया, ये वाला आठ नंबर का सिंगल एंट्री का क्वेश्चन था क्या, हो गया ये वाला क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन हो गया। और क्या बचा देखें तो, ये देखो पार्टनरशिप से फिर आठ नंबर का क्वेश्चन पूछा है, पार्टनरशिप से वो तो डाल दिए, सिंगल एंट्री का आठ नंबर, और एनपीओ से था एक क्वेश्चन बारह नंबर, आठ आठ बारह नंबर, बारह नंबर फाइनल अकाउंट्स में जाएगा, फाइनल अकाउंट्स में बारह नंबर। पार्टनरशिप से ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन है, कंपनी से ट्वेंटी फाइव और ये हो गया twenty twenty five, total seventy marks. मैंने पहले ही बोला था मुन्ना, पहले ही बोला था सेवेंटी मार्क्स का क्वेश्चन इन तीन चैप्टर से आएगा, और वही हुआ। और बाकी चैप्टर से बहुत कम आया, बहुत सारा चैप्टर इन्होंने नहीं पूछा, वो बिल्स ऑफ एक्सचेंज का क्वेश्चन से इन्होंने नहीं पूछा, नॉर्मल जो सोल प्रोप्राइटरशिप का फाइनल अकाउंट है उसका क्वेश्चन नहीं पूछा, सब्सिडियरी बुक्स वगैरह से क्वेश्चन नहीं पूछा, काफी जगह से नहीं पूछा। पर मैंने इस बार एकदम क्लियरली बोला था सेवेंटी मार्क्स यहां से आएगा तो वो सेवेंटी मार्क्स इंस्टीट्यूट यहीं से भी।
ठीक है, मैं होप करता हूं कि देखो दो तरह के बच्चे वीडियो देख रहे होंगे, जो बच्चा लोग दे के आया उनको समझ में आ गया होगा पेपर क्या है, जो बच्चा लोग आगे एग्जाम देने वाले हैं आपको भी समझ में आ रहा होगा पेपर का पैटर्न कैसे आता है। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में जरा लिख के बताएं कैसा लगा, और लाइक करना मत भूलना। हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, और ये वीडियो अपने सारे CA Foundation के बच्चों के साथ, आई मीन बच्चों आपके लिए नहीं, मेरे लिए बच्चे हैं, आपके फ्रेंड्स जो जान पहचान है उन सबके साथ शेयर करो, उन लोग को भी एनालाइज करने दो। अगर आपके मन में और कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में लिख के बताना, मैं जरूर आपको हेल्प करूंगा। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, अगले दिन फिर मिलेंगे। Thank you so much, bye bye.